शाल फिस मचली के कैसी प्रजाती जो पानी के बहुत गहरे भाग में मौझूद होती है और हम आपको बताएं यह मनुश्य के लिए बिल्कुल भी हानिकारक नहीं होती क्योंकि यह काटती नहीं है और नहीं इनका आकार बहुत ज़्यादा बड़ा होता है इनका आकार एक सेंटीमेटर से लेकर ड़ सेंटीमेटर तक का पाया गया है जो अपने समू के साथ पानी के गहरे भाग में मौझूद होती है जिनमें यह बहुत से आकार बदलती है जिनमें से एक आकार सलंड्रिकल ट्यूब है और हम आपको बताएं इनको मरीन फिल्टर के नाम से भी पुकारा जा सकता है क्योंकि यह पानी की उपरी सतय पर आकर कारबन और पोस्वतत्तों को लेकर पानी के गहरी सतय पर जाती है और वहाँ पर ले जाकर उन्हें छोड़ देती है जिसके कारब यह समुंदर की ऐसी मुचलिया है मतलब ऐसी परजातिया है जो समुंदर के लिए बहुत ज़्यादा फायदी मन्द भी है 1910 में साउथन ओशियन अंटार्टिका के करीब देखा गया कि यहाँ पर बहुत से परजातिया साल फिसकी मुजूद है और साल फिसके अंदर भी बहुत से परजातिया है आपको ऐसी जानकरी अच्छी लगती है तो हमारे चैनल के साथ दूर सकते हैं